नमस्कार, D five channel Hindi देख रहे दर्शकों का मैं वंदना स्वागत करती हूँ। आज हम आपको बताएंगे कि श्राद्ध क्यों किया जाता है या श्राद्ध किस तरीके से करना चाहिए। hindu धर्म में मृत्यु के बाद श्राद्ध करना पुराणों के अनुसार बेहद ज़रूरी माना गया है। मान्यता अनुसार अगर किसी मनुष्य का विधि पूर्वक श्राद्ध और तर्पण ना किया जाए तो उसे इस लोक से मुक्ति नहीं मिलती और वह भूत पिशाच के रूप में इस संसार में ही रह जाता है। श्राद्ध में तर्पण, पिंडदान और धूप देने से आत्मा की तृप्ति होती है। तृप्त आत्माएं प्रेत नहीं बनती। श्राद्ध करने से श्रेष्ठ संतान, आयु, आरोग्य, अतुल ऐश्वर्य और इच्छित वस्तुओं की प्राप्ति होती है। श्रद्धा पूर्वक श्राद्ध करने वालों की बुद्धि, पुष्टि, स्मरण शक्ति, पुत्र पौत्र आदि एवं ऐश्वर्य आदि में वृद्धि होती है। पितृपक्ष का महत्व। ब्रह्म वैवर्त पुराण के अनुसार देवताओं को प्रसन्न करने से पहले मनुष्य को अपने पितरों यानी पूर्वजों को प्रसन्न करना चाहिए। hindu ज्योतिष शास्त्र के अनुसार पितृदोष सबसे जटिल कुंडली दोषों में से एक माना जाता है। पितरों की शांति के लिए श्राद्ध किए जाते हैं। हर वर्ष भाद्रपद शुक्ल पूर्णिमा से अश्विन कृष्ण अमावस्या तक के समय कहा यह भी जाता है कि श्राद्ध के दौरान कुछ समय के लिए यमराज पितरों को आज़ाद कर देते हैं ताकि वह अपने परिजनों से श्राद्ध ग्रहण कर सकें। श्राद्ध का पौराणिक महत्व। ब्रह्म पुराण के अनुसार जो भी वस्तु उचित काल या स्थान पर पितरों के नाम पर उचित विधि द्वारा ब्राह्मणों को श्रद्धापूर्वक दान दिया जाए वह श्राद्ध कहलाता है। श्राद्ध के माध्यम से पितरों की न पूरी हुई इच्छाओं की तृप्ति के लिए दान और भोजन पहुंचाया जाता है। पिंड रूप में पितरों को दिया गया भोजन श्राद्ध का अहम हिस्सा माना गया है। श्राद्ध करना क्यों जरूरी? प्राचीन लोक मान्यताओं के अनुसार अगर पितर रुष्ट हो जाते हैं तो मनुष्य को जीवन में कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है। पितरों की अशांति के कारण धन हानि और संतान पक्ष से समस्याओं का भी सामना करना पड़ सकता है। संतानहीनता के मामले में ज्योतिष पितृदोष को अवश्य देखते हैं। ऐसे लोगों को पितृपक्ष के दौरान श्राद्ध अवश्य करना चाहिए। किस तारीख को करना चाहिए श्राद्ध? सरल शब्दों में कहा जाए तो श्राद्ध दिवंगत परिजनों को उनकी मृत्यु की तिथि पर श्रद्धापूर्वक याद किया जाना चाहिए। अगर किसी परिजन की मृत्यु प्रतिपदा को हुई है तो उनका श्राद्ध प्रतिपदा के दिन ही किया जाता है। इसी प्रकार अन्य दिनों में भी ऐसा ही किया जाता है।
ॐ अनादिनिधनं विष्णुं शङ्खचक्रं गदाधरम् अभ्यधां पुण्डरीकाक्षं पितृमोक्षं वरदो भव।
श्राद्ध का अर्थ होता है कि जो हमारी श्रद्धा होती है उसका नाम ही श्राद्ध है। श्रद्धा को ही श्राद्ध कहते हैं। और हर मनुष्य को जो है तीन ऋण उसके ऊपर होते हैं, पितृ ऋण, देव ऋण और ऋषि ऋण। इसलिए जो है श्राद्ध किया जाता है कि वो जो है अपने पूर्वजों का श्राद्ध करे। तीन पीढ़ी का श्राद्ध किया जाता है। तो श्राद्ध में जो है हर पितृ जो है अपने वंश के लिए जो है आशा रखता है कि यदि मेरा वंश आगे होता तो आज मुझे भी जो है कोई श्राद्ध करता। इसलिए जो है श्राद्ध किया जाता है अपनी बुजुर्गों के लिए, अपनी माता पिता के लिए, अपनी तीन पीढ़ी के लिए जो है ये श्राद्ध किया जाता है। और श्राद्ध जो है अपनी वंश वृद्धि के लिए किया जाता है। और श्राद्ध को जो है हमेशा जो है जो उनकी पुण्यतिथि होती है उस पर ही श्राद्ध करना चाहिए। यद्यपि किसी को श्राद्ध की तिथि प्राप्त अगर किसी को मालूम ना हो तो उनको जो है सर्व श्राद्ध में जो है उनका श्राद्ध करना चाहिए। तो श्राद्ध का नाम ही जो है श्रद्धा, यानी हमारी श्रद्धा जो है उसमें देखी जाती है कि हम जो है जिन मातृ पितराओं का जो है हम जिनके वंश पे हम जिनके भूमि पे हम रह रहे हैं, जिन्होंने जो है हमारे प्रति कितना कष्ट किया हो और उसके लिए जो है हमारे उनका ऋण जो है हम पे होता है, उसको उतारने के लिए जो है श्राद्ध किया जाता है। इन बातों का ध्यान रखना चाहिए कि उनकी अवश्य पुण्यतिथि पे जो है हमेशा किया जाए तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो सर्व श्राद्ध के दिन जो है श्राद्ध करना चाहिए। तो श्राद्ध का अर्थ यही है कि श्रद्धा, श्रद्धा का ही नाम ही श्राद्ध है, इसलिए इसका अर्थ ही श्राद्ध है। हाँ, बोले पितृदेव भगवान की जय।
क्या दिया जाता है श्राद्ध में? अक्सर माना जाता है कि श्राद्धों में दिया गया दान सबसे पवित्र माना जाता है। श्राद्ध में दान करने के लिए तिल, चावल, जौ आदि को अधिक महत्व दिया जाता है। साथ ही पुराणों में इस बात का भी जिक्र है कि श्राद्ध का अधिकार केवल योग्य ब्राह्मणों को है। श्राद्ध में तिल और कुशा का सर्वाधिक महत्व होता है। श्राद्ध में पितरों को अर्पित किए जाने वाले भोज्य पदार्थों को पिंडी के रूप में अर्पित करना चाहिए। श्राद्ध का अधिकार पुत्र, भाई, दोहिते, पौत्र, प्रपौत्र समेत महिलाओं को भी है। घर का कोई भी सदस्य श्राद्ध कर सकता है। श्राद्ध में कौओं का महत्व।
कौए को पितरों का रूप माना जाता है। मान्यता है कि श्राद्ध ग्रहण करने के लिए हमारे पितर कौए का रूप धारण कर नियत तिथि पर दोपहर के समय हमारे घर आते हैं। अगर उन्हें श्राद्ध नहीं मिलता है तो वह रुष्ट हो जाते हैं। इस कारण श्राद्ध का प्रथम अंश कौओं को दिया जाता है। श्राद्ध से जुड़ी कुछ विशेष मान्यताएं श्राद्ध से जुड़ी कुछ विशेष मान्यताएं भी समाज में प्रचलित हैं, जैसे कि पिता का श्राद्ध अष्टमी के दिन और माता का नवमी के दिन किया जाता है। जिन परिजनों की अकाल मृत्यु हुई हो, यानी कि किसी दुर्घटना में या किसी ने आत्महत्या की हो, तो उनका श्राद्ध चतुर्दशी के दिन किया जाता है। ऐसे ही साधु और संन्यासियों का श्राद्ध द्वादशी के दिन किया जाता है। जिन पितरों के मरने की तिथि याद नहीं होती है, उन सभी का श्राद्ध अमावस्या के दिन किया जा सकता है। इस दिन को सर्वपितृ श्राद्ध कहा जाता है। घर में किए गए श्राद्ध का पुण्य तीर्थ स्थान पर किए गए श्राद्ध से कई गुना अधिक मिलता है। hindu धर्म में गाय और श्राद्ध दोनों को विशेष माना गया है। यदि किसी के पास श्राद्ध करने जितने पैसे नहीं हो और अगर वह गाय को भी श्रद्धा पूर्वक चारा खिला दे तो भी पितर खुश हो जाते हैं और श्राद्ध के समान फल मिलता है। यदि यह भी संभव न हो तो किसी एकांत स्थान पर दोपहर के समय सूर्य की ओर दोनों हाथ उठाकर अपने पूर्वजों और सूर्य देव से प्रार्थना करनी चाहिए कि हे भगवान, मैंने अपने हाथ आपके सामने फैला दिए हैं, मैं अपने पितरों की मुक्ति के लिए आपसे प्रार्थना करता हूँ, मेरे पितर मेरी श्रद्धा भक्ति से संतुष्ट हो। इस तरह प्रार्थना करने पर मनुष्य पितृ ऋण से तो मुक्त होता ही है, साथ ही पितरों की आत्मा की भी संतुष्टि हो जाती है और वह मुक्ति के मार्ग पर चल पड़ती हैं। तो दोस्तों, यह थी श्राद्ध से जुड़ी जानकारी। आपको यह जानकारी कैसे लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और D five channel Hindi subscribe करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।